वीडियो लाइक ज़रूर कर लीजिए और ऐसे वीडियो लगातार फ्री में पाने के लिए चैनल को तुरंत सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को ज़रूर टैप कर लीजिए ताकि आगे भी सारे वीडियो आपको मिलते रहे। यूट्यूब में फॉलो करते हैं तो प्लीज़ ये वाला free telegram चैनल ज़रूर ज्वाइन कर लीजिएगा। सारे नोटिफिकेशन, सारे अपडेट यहीं पे आते हैं, ध्यान रखिएगा। सारे क्वेश्चन अटेम्प्ट करिए और स्कोर अपना तुरंत कमेंट करके बताइए कितने सही हो रहे हैं, कितने गलत हो रहे हैं, जल्दी से कमेंट करके बताइए।
मेरा नाम है वैभव और आप लोग देख रहे हैं UP PSC best online coaching YouTube channel. दोस्तों, इंडियन हिस्ट्री के 3000 से ज़्यादा क्वेश्चंस को हम लोग कवर अप करेंगे इस सीरीज़ में। अभी तक हम लोग 1100 क्वेश्चंस कर चुके हैं। आज जो है 1101वां क्वेश्चन यहाँ पर कंप्लीट किया जाएगा, मतलब यहीं से हम स्टार्ट करेंगे आज के इस वाले सेशन को। सो अगर आपने अभी तक इस वाली सीरीज़ को देखना स्टार्ट नहीं किया तो ज़रूर करिए। प्लेलिस्ट में बहुत सारे वीडियोज़ आपको मिलेंगे, तकरीबन अट्ठासी वीडियोज़ अभी तक अपलोड किए जा चुके हैं, उनको देखिए। आगे आने वाला जो आपका समीक्षा अधिकारी का पेपर है, इसके अलावा बीईओ का पेपर होगा, फिर जो पीसीएस 2024 का आप एग्जामिनेशन दोगे, सो उन सबके पॉइंट ऑफ व्यू से ये सीरीज़ बेहतरीन है और यहाँ पर सारे ही क्वेश्चन जो अब आने की पॉसिबिलिटी है उन सबको यहाँ पर कवर अप किया गया है। सो इस वाली सीरीज़ को देखने के लिए आपको सिंपली ये करना है, प्लेलिस्ट में जाना है। उस सबसे पहले सबसे पहले तो आप चैनल को सब्सक्राइब करिए, ठीक है। अगर आपने नहीं किया है, किया हुआ है तो आप ऑलरेडी मुझे लगता है आपने देखा हुआ होगा जो प्रीवियस वीडियोज़ हैं उनको, और अगर नहीं देखा है तो क्या कर रहे हो अभी तक आप, प्लीज़ जाकर उनको देखो अगर आप लोग सीरियस एस्पिरेंट हो तो, ठीक है। चलो अब शुरू करते हैं आज के अपने सेशन को। पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन हिंदुस्तान रिपब्लिकन association इसका सदस्य नहीं था। ये भगत सिंह थे, ये चंद्रशेखर आज़ाद थे, ये राम प्रसाद बिस्मिल थे, या फिर ये थे शिव वर्मा। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, ऑप्शन डी, यानी कि शिव वर्मा जो थे ये हिंदुस्तान रिपब्लिकन association के सदस्य नहीं थे। तो आंसर क्या होगा हमारा, ऑप्शन डी। मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें पूछा गया है कि अपनी फांसी से पूर्व निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से किस एक ने पीने हेतु दिए गए दूध को अस्वीकार कर दिया और कहा कि अब मैं केवल अपनी माँ का दूध लूँगा। अब ये राजगुरु ने कहा, ये अशफाक उल्ला खान ने कहा, ये राम प्रसाद बिस्मिल ने कहा, या फिर ये भगत सिंह ने कहा। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, ऑप्शन सी, यानी कि राम प्रसाद बिस्मिल, इन्होंने ये स्टेटमेंट दिया था। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। पूछा गया है कि काकोरी षड्यंत्र ये कौन से ईयर में हुआ था, 1920 में, 1925 में, 1930 में या फिर 1935 में। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा, ऑप्शन बी, यानी कि 1925 का है ये आपका काकोरी षड्यंत्र या फिर काकोरी कॉन्स्पिरेसी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें कि निम्नलिखित क्रांतिकारियों में से कौन काकोरी ट्रेन एक्शन से जुड़ा नहीं था। अब ये आपके रामप्रसाद बिस्मिल थे, ये रोशन सिंह थे।
आप लोग उत्तर प्रदेश पीसीएस की तैयारी कर रहे हैं, आप आरओ की तैयारी करना चाहते हैं, बीईओ की तैयारी करना चाहते हैं, इन तीनों एग्जाम की अगर आप तैयारी करना चाहते हैं तो study for civil services के कोर्सेज को आप ज्वाइन कर सकते हैं कंप्लीट तैयारी के लिए। ये वन स्टॉप डेस्टिनेशन है, यहाँ पर आपको सब कुछ मिलेगा जिसमें स्टडी मटेरियल रहेगा, टेस्ट सीरीज़ रहेंगी, पेड क्विज रहेंगी, सब कुछ आपको एक ही जगह पर मिलेगा और ये सब कुछ सफिशिएंट होगा आपके एग्जाम को क्रैक करने के लिए, एग्जाम को निकालने के लिए। लेटेस्ट ग्रुप स्टार्ट हो चुके हैं और उन ग्रुप में आपको एडमिशन लेने के लिए सिंपली जो ये नंबर मैं आपकी स्क्रीन पर लिख रहा हूँ, इन नंबर्स पर आप कॉल कर सकते हैं। Eight five six four eight eight zero five three zero इस नंबर पर आप संपर्क कर सकते हैं। इसके अलावा nine six nine six zero six six zero eight nine इस नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं या फिर आप seven five two three eight six double four double five इन तीनों में से किसी भी नंबर पर कॉल करके आप हमसे संपर्क कर सकते हैं और ये लेटेस्ट ग्रुप जो है इसमें आप एडमिशन ले सकते हैं।
ये भगत सिंह थे या फिर ये थे आपके अशफाक उल्ला खां। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन सी यानी कि भगत सिंह। भगत सिंह काकोरी ट्रेन डकैती या फिर काकोरी ट्रेन एक्शन से रिलेटेड नहीं है। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इसमें पूछा गया है यहाँ पर कि निम्नलिखित में से कौन काकोरी जो ट्रेन एक्शन था उससे जुड़ा क्रांतिकारी मतलब जो क्रांतिकारी जुड़े थे उनके मुकदमे से बच निकला था। मतलब क्रांतिकारियों पर जो मुकदमा हुआ था उस मुकदमे से वो बच निकला था। ये कौन थे? ये शचेंद्र नाथ बख्शी थे, ये मुकुंदी लाल थे, ये चंद्रशेखर आज़ाद थे या फिर ये मनमथ नाथ गुप्त थे। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन सी यानी कि चंद्रशेखर आज़ाद। ये भाग निकले थे वहाँ से, ठीक है। इसके बाद मूव ऑन करते हैं अगले क्वेश्चन पे। ये जो क्वेश्चन आप देख रहे हो इसमें यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन था जो काकोरी ट्रेन एक्शन में फांसी की सज़ा से बच बच गया था। अब ये अशफाक उल्ला खां थे, ये राजेंद्र लाहिड़ी थे, ये रामप्रसाद बिस्मिल थे या फिर ये चंद्रशेखर आज़ाद थे। तो सही आंसर क्या था? ऑप्शन डी यानी कि चंद्रशेखर आज़ाद। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि निम्नलिखित में से कौन काकोरी कांड मुकदमे में सरकारी वकील था। अब ये मोहनलाल सक्सेना थे, ये जगत नारायण मुल्ला थे, या फिर ये कृष्णा बहादुर थे, या फिर ये प्रभात चंद्र थे। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन बी यानी कि जगत नारायण मुल्ला। इन्होंने काकोरी जो केस था उसमें सरकारी वकील के रूप में भूमिका निभाई थी। इसके बाद चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। ये जो अगला क्वेश्चन आप देख रहे हो इसमें पूछा गया है कि किसने कहा था कि दरो दीवार पर हसरत की नज़र करते हैं, खुश रहो अहले वतन, हम तो सफ़र करते हैं। क्या ये अशफाक उल्ला खान ने कहा था या फिर ये बहादुर शाह ज़फ़र ने या फिर राम प्रसाद बिस्मिल ने या फिर वाजिद अली शाह ने? तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन डी यानी कि वाजिद अली शाह। इन्होंने ये पंक्तियाँ कही थी कि दरो दीवार पर हसरत की नज़र करते हैं और खुश रहो अहले वतन, हम तो सफ़र करते हैं। ठीक है, चलो इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन पे। यहाँ पर पूछा गया है आपसे कि हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन association ये गठित की गई थी सुभाष चंद्र बोस के द्वारा, रास बिहारी बोस के द्वारा, चंद्रशेखर आज़ाद या फिर सरदार भगत सिंह। तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन सी यानी कि चंद्रशेखर आज़ाद। इनके द्वारा हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन association इसको गठित किया गया था।
इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि निम्नलिखित में से किसने बहरी ब्रिटिश सरकार को सुनाने हेतु केंद्रीय विधानसभा में अप्रैल आठ उन्नीस को बम फेंका था। ये भगत सिंह थे, सुखदेव थे, राजगुरु थे और बटुकेश्वर दत्त, इसमें से कौन था? अब आपको यहाँ पर ये बताना है। तो सही आंसर क्या होगा हमारा? सही आंसर एक तो आपको पता ही है कि भगत सिंह इसके अंदर इन्वॉल्व थे, इनके साथ में थे बटुकेश्वर दत्त। तो भगत सिंह और बटुकेश्वर दत्त इन्होंने सेंट्रल असेंबली जो थी उसमें बम फेंका था, सिर्फ किस लिए? ताकि बहरों को आवाज़ सुनाई जा सके। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि किसने सचेंद्र सान्याल द्वारा स्थापित हिंदुस्तान रिपब्लिकन association का नाम बदलकर हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन association कर दिया। ये रास बिहारी बोस थे, ये बटुकेश्वर दत्त थे, सरदार भगत सिंह या फिर चंद्रशेखर आज़ाद। तो आंसर क्या होगा? ऑप्शन डी यानी कि चंद्रशेखर आज़ाद। इसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करें, वर्ष 1928 में हिंदुस्तान सोशलिस्ट रिपब्लिकन association की स्थापना ये कहाँ पर हुई थी? कानपुर में, दिल्ली में, इलाहाबाद में या फिर लाहौर में? तो सही आंसर क्या आएगा हमारा? ऑप्शन बी यानी कि दिल्ली में। मूव ऑन करते हैं अगले क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि क्रांतिकारी चंद्रशेखर आज़ाद इनको अंग्रेजों ने कैसे मार डाला था? फांसी देकर, मारपीट कर या फिर मुठभेड़ में गोलियों से या फिर सैनिक जीप से कुचलकर। तो ऑब्वियस सी बात है, आंसर कौन सा होगा हमारा? ऑप्शन सी। इसके बाद मूव ऑन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। इस क्वेश्चन में यहाँ पर पूछा गया है कि प्रसिद्ध नारा इंकलाब जिंदाबाद ये सबसे पहले किसने दिया था? चंद्रशेखर आज़ाद ने, मौलाना हसरत मोहानी ने, अशफाक उल्लाह खान ने या फिर अबुल कलाम आज़ाद ने? तो ये जो इसका आंसर आएगा वो क्या आएगा आपका? ऑप्शन बी यानी कि मौलाना हसरत मोहानी, इन्होंने इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था। इसके बाद चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर। इस क्वेश्चन में यहाँ पर आपसे पूछा गया है कि भगत सिंह ने सेंट्रल असेंबली में बम फेंका था चंद्रशेखर आज़ाद के साथ, सुखदेव के साथ, बटुकेश्वर दत्त के साथ या फिर राजगुरु के साथ। तो अभी हमने देखा है आंसर क्या होगा हमारा? ऑप्शन सी यानी कि बटुकेश्वर दत्त। सो दोस्तों आज के इस वाले सेशन को यहीं पर एंड करते हैं, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक प्रीवियस वीडियोस को देखने के लिए प्लेलिस्ट में ज़रूर जाइए, उन वीडियोस को देखिए, जो भी आपका एक्सपीरियंस रहे उसको शेयर करिएगा कमेंट सेक्शन में और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा। Thank you so much, have a nice day, bye bye.